यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ ले जाते हैं लेकिन चुनावों के बाद और विधायक बनने के बाद यहां पर कोई नहीं आकर देखता कि आकर क्या के समस्या यहां पर लोगों की सामने आती हैं और कहा कि पानी की समस्या को लेकर कई बार अधिकारियों को भी सूचित किया जा चुका है लेकिन समस्या की तर और यहां पर पानी आई हुए साथ साल हो गए हैं और मेरा सरकार से यह नमेदन है कि यहां पर कुछ प्रबंद करें ताकि हमें हम लोगों को जो है वो पानी उपलवद हो सके यहां पर पश्वों को पानी पीने और कपड़े धोने तथा अन्य कामों के लिए पानी तो बड़ी दूर की बात है लेकिन आदमी को पीने के लिए स्वाइम पीने के लिए भी पानी तिन चार किलो मेटर दूर से लाना पड़ता है अते मेरा सरकार से नवेदन है कि वो पानी की बवस्ता करें ताकि यहां के लोग रहात की सांस लें